मनिस कस्यप के मां के आसुओं का बाढ है जिसमें डूब रहा है तमिलना डूब यह अत्याचार जो उसके भाई और उसके मां को तरपाया गया है उसका सजा कौन इस्वर दंड दे रहा है जिस्वर के वहां देर होता है यह अंदेर नहीं होता है आज नाव चल रहा है गली- सब्सक्राइब के बाप जिस सेना में रहते हैं उसी से वही सेना लगी हुई है सेना के जवान के बेटे को तुम जेल में डालके कैदी बनाओगे तो देखो आज वही जान बचा रहा है ना वही सैनिक शब्ल में बताईए ना कि आप कहना क्या चाहते हैं कि इस्वर के दर्बार में देर होता है अंधेर नहीं होता उसका पाप का घड़ा भर गया था इसलिए कि एक इमांदार आदमी जिसका बाप इमांदारी से काम कर र देंगे अज बजा हुआ है ना नमस्कार आपके साथ में जोते सिंग आप देख रहे हैं सच्ट्रॉक्स देकि तमिल नाजू में बीते कई दिनों से जलजमाव देखने को मिल रहा है और वहां पर जो चक्रवात आया है उसको लेकर के लगातार लोग अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं उसी पर बात करने कले सुदीर जी मौझूद है लगातार काई मुद्वा पे खुलके बात करते हैं क्या बोलिएगा जिस तरीके से तमिल नाडू तहस्नेस हो रहा है वो जलजमाव है क्या है वो मनीज कश्यप के माग के आसूं का बाढ़ है जिसमें डूब रह है तमिल नाडू यह अत्याचार जो उसके भाई और उसके माग को तरपाया गया है उसका सजा कौन विस्वर दंड दे रहा है जिस्वरक वहां देर होता है अंदेर नहीं होता है तो जलजमाव है जो बाढ़ आई है उसका कनेक्शन अप मनीज कश्यप से क्यों जोड़ रह यह अगलती कौन किया था तमिल नाडू की सरकार सब्सक्राइब का मुख्यमंतरी ने फौन किया तेजी सब्सक्राइब परिवार इमांदारी रहा है वह इमांदारी से काम कर रहा था गरीबों की आवाज उठाना आव गरीब का मतलब होता है भगवान और वह उन गरीबों की आवाज जो उठाता है उसकी आवाज भगवान भी सुनता है और उसका पेडाम तमिल्लाडू सरकार भुगत रही है आज नाओ चल रहा है गली-गली में आज NDRF, SDRF, सा एक हपते से घर में गुसे हुए हैं लोग वहां की मलेरिया क्या चिकन गुनिया क्या-क्या बोला यह उसकी सजा भुगत रहे हैं और दूसरा मनिश कश्यप जैसे इमांदार साहर और गरीब पत्रकार को तुम जेल में भोजो तो भगवान छोड़ेंगे उन्हारी वजा देंगे आज बजा हुआ है ना क्यूं बजा रहे हैं एक फ्लाइट नहीं एक भी बस नहीं तुम्हे वह जमनीश कश्यप जैल में था पूरा तमिलाडू जैल में है आज क्यों कह रहे हैं बहीं चारो तरफपंद है सेना लगी उसी सेना क्यों बचा रहा है तकमिलाडू को बचा रहा हैं जिस सेना में रहते हैं उसी से वही सेना लगी हुई है सेना के जवान के बेटे को तुम जेल में डाल के कैदी बनाओगे तो देखो आज वही जान बचा रहे हैं न वही साहिनी वही सेना के जवान जान बचा रहे हैं तुम्हारी और तुम उस आदमी के कहने पे चारा चोर के बेटा के कहने पे तुम उसको छे महीने जेल में डाले रखे तकी नहीं मदुरे जेल में अखिर उसको जमानत में अध्मनीज कशेप होते तो तमिल नाडू भी पहुच जाते तो यह मेरे कहने का मतलब है कि यह पाप का घड़ा अभी तो चक्रबाद भी हार भी आएगा उसी का पाप देखिएगा अभी अभी तमिल नाडू भुगत रहा ना लालू परिवार भी वुगतेगा सब भुगतेंगे लाम और भी तो लोगे ना भी हार में सुधीर नहीं बिहार का मतलब नहीं जो राजा होता है न अब इसके बाद से जब कस्ट हो रहा है तमिल नाडू की सरकार तो किसको किस जिम्मेदार कौन है एक तरफ तुम कहते हो तमिल लाडू बेस्ट राज्य है तो कहें इतना पानी लगा है कहा गया तुम्हारा इंफ्राइस्टर कहा पर इतना पानी भरा है कि लोग जान नहीं पा रहे है नाव चल रहा है पूरे तम पूरा तमिल लाडू में चैन्नई में पूरा नाव चल रहा है गली-गली में समुंदर बन गया समुंदर तुम्हारे घर चलाया क्यों चलाया मनीश कश्यप की मां के आंसू उस मां के दर् तुम इसे आपने वह सजा दे रहा है यह चेतावनी है वह जितने मनीश कस्यप जैसे इमांदार लोगों के साथ जब अत्याचार होता है तो कहीं एक्सिडेंट में मरते हैं कहीं चक्रवात आता है कहीं तूफान आता है कहीं कुछ होता है इस स्वर का लेकिन वह मान लिया जा अधिकत है मैं पूरे दक्षिड को नहीं कर रहा हूं तो जबाब दे रहे हैं उनको तो वही वही तेजस्वी सूरिया ही जबाब दे दिया ना उनको उसी संसद में दे दिया ना तो फृस्त तरीके से बोल रहें शर्म नहीं आ रही है इस बात का सरम हम को का सरम हम को तुम संत्राहान का सपत लिए हूं जब तुम बेसरम हो गए तो हमारे पास तो कोई संवेधानिक पद नहीं है तो हम इट कज्बा पथर से देना है अभी तो यहीं लेकर गए थे ना मद्यप्रदेश चतिस गड़ हारे हैं तो कौन सा मुद्दा था जाती जनगड़ना आरक्षाड नोकरी यहीं सब मुद्दे जो बिहार के मुद्दे थे वहीं लेकर रहुल गांदी गए थे आपको कहना यह भी कि मनिस कश्रेप के साथ ज ही मुद्दा गया था ततीनों जगा तो क्या हुआ यह हार भी मनिस कश्रेप के वजह से हैं और क्या बड़ी बाग क्या दिया है भी तक तो ऐसा किसी ने कहा ही नहीं कह रहा हूं क्यों कह रहे हैं इसलिए कि वहां की जनता भी देखी कि एक इमांदार पत्रकार को यह सब ज जानकरिया देते रहेंगे जाहिंद